और साथ में वाइट बोर्ड एक दूसरे के ऊपर फेंकते हुए दिखाई दे रहे हैं।
ये
So hey guys, welcome back again my new video. और आज की वीडियो फिर से Aamir Majid पे होने वाली है। जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि ten random people attacked on Aamir Majid, तो काफ़ी लोगों की डिमांड थी कि भाई सीसीटीवी फुटेज ला के दो हमें, जिससे हमें पता चला कि Aamir Majid पे अटैक किसने किया था। तो गाइस आज की वीडियो में जो Aamir Majid पे अटैक हुआ था, सारी की सारी वीडियोज़ और फुटेज इसी वीडियो में मिलने वाली है। वीडियो को ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और साथ में बेल आइकन को ज़रूर ऑल पे सेट कर दे। चलते हैं, सबसे पहले हम आपको दिखाने वाले हैं लाइव सीसीटीवी फुटेज और वीडियो। ये रही सबसे पहले वीडियो आप देख पा रहे होंगे, जिसमें Aamir Majid देख पा रहे होंगे आप। तो गाइस ये रही वो वीडियो जिसपे Aamir Majid आपको सिदरा कैफ़े में दिख रहे हैं, जहां पे उनके कैफ़े में हाथापाई हुई है, वहां की वीडियो ये रहने वाली है। और सेकंड वीडियो जो JK media आशीष कोहली जी की तरफ से आ रही है, आपको हम वो भी दिखाने वाले हैं। ये वाली वीडियो भी देख सकते हैं, ये आशीष कोहली जी की तरफ से ये वीडियो आई है, जहां पे Aamir Majid पे अटैक किया गया है। आप ये वाली भी वीडियो देख सकते हैं।
वो वाइट बोर्ड होता है ना बाहर रखा होता है वो है।
तो गाइस जैसे कि मैंने अभी दो वीडियो क्लिप दिखाई, एक जो फ़ोन से रिकॉर्ड की गई थी सिदरा कैफ़े में और दूसरी जो जेके मीडिया की तरफ से भी आ रही है। जेके मीडिया की तरफ से जो अपडेट आ रहा है, सबसे पहले वो अपडेट ये आ रहा है कि जब सबसे पहले अटैक हुआ है, जो Aamir Majid ने पहला हाथ उठाया, I don't know कि बाहर क्या हुआ था, कि बाहर के अभी तक कोई भी वीडियो नहीं है। Aamir Majid की तरफ से जो वीडियो आ रही है उसमें Aamir Majid चेयर्स और साथ में वाइट बोर्ड एक दूसरे के ऊपर फेंकते हुए दिखाई दे रहे हैं। आप सबको पता होगा आमिर भाई अभी तक hospital में हैं और उनसे मिलने वाइल्ड वुल्फ राइडर गए थे और उन्होंने बताया कि आमिर भाई उनको तो मिले नहीं, क्योंकि जिस hospital में आमिर भाई पहले एडमिट थे लेकिन वहां से शिफ्ट कर दिए गए थे। उन्होंने कहा कि उनकी बात उनके छोटे भाई सैम से हुई थी। सैम ने कहा कि अब वो पहले से ठीक हैं, तो जल्दी से जल्दी वो पूरे के पूरे ठीक हो जाएंगे। ये फोर्थ टाइम है जब आमिर भाई पे अटैक हुआ था। पहली बार सिदरा रोड पर हुआ था, आप, आप वो वाली भी वीडियो देख सकते हो। सेकंड टाइम वो नेस कैफ़े के बाहर हुई। थर्ड टाइम जब उनकी गाड़ी तोड़ी गई थी, आप वो भी देख पा रहे होंगे। अब फोर्थ टाइम उन पे अटैक हुआ है जो कि सिदरा कैफ़े में आप देख पा रहे होंगे। ये वीडियो मैंने पहले भी बताई है, अब फिर से बताने वाला हूँ। सबसे पहले कमेंट करें Aamir Majid get well soon, जल्दी से जल्दी वो ठीक हो जाए। इसी चैनल के माध्यम से आपको सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली, सारी की सारी अपडेट Aamir Majid की इसी चैनल पर मिलने वाली है। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।